सातियो नमस्कार, सातियो आज कभी से जिव डिक्षन को ले करके हैं, माने छेत्रा धिकार या अधिकारिता और ऐसे मामले जिन में उचीत अधिकारिता या जिव डिक्षन में नहीं दाखिल हैं या आपको ऐसा प्रतित हो रहा है कि अब मुझे इस न्याले से न्याय कियासा नहीं है तो उनको हम ट्रांसपर कैसे करवाएं और किस इस तर तक वो ट्रांसपर कराने के लिए दिले किये जा सकते हैं जब तक ट्रांसपर नहों जाया तब तक कारवाई कैसे रोंकें दोस्तों इस समंद में हम जब दंड प्रक्रिया संहिता देखते हैं तो धारा चार सो च्छे कि यह कहती है कि जब कभी ऐसा कोई मामला जो किसी उच्छ न्यायाले के किसी अधीनस्त सेशन न्यायले में है और उसको किसी अण्य दूसरे उच्छ न्यायले में या उस उच्छ न्यायले के दूसरे सेशन खंड में उधारान के ताउर पर समझते हैं बहुत गौर से समझने बाली बात है अधिकांस लोग समझ नहीं पाते हैं जैसे मान लेते हैं कि कानपुर नगर में कोई मामला सेशन ट्राइल चल रहा है जिसको कोई व्यक्ति मद्ध प्रदेश के इंदोर सेशन कोर्ट में ट्रांसफर कराना चाहता है तो ऐसे मामले के फैक्ट बताते हुए ट्राइल में क्या समस्याएं आ रही हैं इसको क्यों अंतरीत कर दिया जाए दोनों पक्षकारों में से कोई एक ऐसे ट्रांसफर एप्लिकेशन को हानेबल सुप्रीम कोड के सामने पेस करेगा ये धारा 406 CRPC कहती है और मानिक उच्चतम नयायालै उस मामले को समझ करके अईसे अंतरन का या ट्रांसफर का आदेश जारी कर सकता है दोस्तों ऐसे कई मामले हुए हैं आपने जानकारी में होंगे जिन को यहां से ट्रांसफर दिल्ली किया गया और दिल्ली में एक साथ सभी का ट्राइल चलाया गया इसके बाद धारा 407 CRPC ये कहती है कि जब किसी मामले को एक राज के ही उच्च नियायले में किसी अधीनस्त सेशन खंड से एक जगे से दूसरी जगे अंतरित कराना हो जैसे माल लेते हैं इलाहबाद सेशन कोर्ट में कोई मामला है जिसक आपको लखनव सेशन कोर्ट में ट्रांसपर कराना है दोनों में से कोई एक ऐसे उस जगे पर निबास कर रहे हैं और ऐसी कही इस्तितियां आ गई हैं आपको लग रहा है कि यहां आप हमें न्याय नहीं मिल पाएगा पहले तो इंटर्नल ट्रांसपर ही हो जाता है पिर डि उस राजिके उच्छ न्यायाले में एप्लीकेशन दाकिल कर सकते हैं और उस एप्लीकेशन में बितेफि डेफिट पूरी बात लिखते हुए अपनी डिमांड कर सकते हैं और आपकी डिमांड को सुनकर ऐसा अंतरा किया जा सकता है अब दोस्तों किसी एक सेशन खंड में ए दिस्टिक जज का court है जिसको सेशन court कहेंगे चुकि यहाँ पर criminal proceeding की बात हो रही है तो जो दिस्टिक जज होते हैं उनको वो दो भाग में divide होते हैं एक तो दिस्टिक जज जब वो सिबिल मामने देखते हैं और एक सेशन जज जब वो क्रिमिनल मामने देखते हैं तो आब हम सेसन कोर्ट या सेसन-जजज बोलेंगे. सेसन-जजज के अधिनस्त कई और additional सेशन जजज होते हैं, उन सेशनियदे के यहां कुई मामला है, उस मामले को बापस इनही सेशन कोर्ट में लाना है, या एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट में ले जाना है. ऐसी इस्तिती में धारा 408 CRPC के अंतरगत सेशन जज़ को मने डिस्टिक जज़ के यहां अब इदन दाखिल होता है कि क्यों ना इस मामले को इस तरह से अंतरित कर दिया जाए अब मुझे नियाए की आसा नहीं रही है इसमें और भी समस्या हैं जो भी जिस तरीके से जो आप ग्राउंड रखना चाहें ग्राउंड पर बात किसी और दिन कर लेंगे अभी बताना यह है कि किस प्रकार के ट्रांसपर को कहां उसकी एप्लीकेशन दाखिल करनी चाहिए दोस्तों 410 CRPC यह कहती है कि जब लोबर कोर्ट में लोबर जूडिस्री में माने किसी मुख नयाइक मजिस्टेट या मुख महानगर मजिस्टेट के कार्यायाले में जब कोई मामला आपको अन किसी कोर्ट से अंतरित कराना है ट्रांसपर कराना है तब ऐसा एप्लीकेशन धारा 410 CRPC के अंतरगत मुख नयाइक मजिस्टेट अर्था CGM की कोर्ट में दिया जाएगा और CMM को पूरी बात सुनने के बाद बताने के बाद कि क्या समस्या है क्यों क्यों इसको ट्रांसपर कर दिया जाए वहां से किसी अन्यनयायले में और वो ट्रांसपर कर सकते हैं आयसे ट्रांसपर्ण की अपील फिर सत्नयले में होगी फिर उसको आगे बढ़ाते हुए वो उचितम नयले तक जाया जा सकता है वो अलग भी सह है लेकिन प्राइमरी जूडिक्षन में ही हर मामला दाखिल होता है तो इसका प्राइमरी जूडिक्षन इन धाराओं में है इसक है वर्गों में सबसे जो लोएस्ट वर्ग है मानि सबसे नीचे का नयायले है वो कारिपालक मेस्टेट का नयायले है उसके अंतरगत जब कोई एक मामला ट्रांसपर कराना है तो धारा 411 CRPC के अंतरगत प्राक्षन पत्र जाता है एक कारिपालक मेस्टेट के नयायले से कोई मामला अंतरीत कराने के लिए इन धाराओं में प्रार्पना पत्र देना होता है। दोस्तो मामले सभी उचित जीओडिक्सन की कोर्ट में ही दाखिल होते हैं। चुकि आरूप पत्र आने के बाद पुलिस का काम है सही जियोडिक्सन वाले मामले में, सही जियोडिक्सन वाले कोर्ट में उस आरूप पत्र को दाखिल करना है। लेकिन अगर जियोडिक्सन पर कोई आरूप है तो उसके लिए अध्याय 13 CRPC में विस्तत विब्रण दिये हैं। उन पर कोई अगले वीडियो बात करेंगे। आज केबल ट्रांसपर एप्लिकेशन की बात थी। दोस्तों अगर हमाई वीडियो जे आप लोगों को पसंद आते हैं तो कम से कम हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें। और कम से कम अपने दोस्तों को अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो को सेयर करें और बताएं। नमस्कार।